दोस्तों, अगर आप angel one के प्लेटफॉर्म से mutual fund में पैसे लगाना चाहते हो, SIP करना चाहते हो, तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं angel one के प्लेटफॉर्म से आप कैसे SIP कर सकते हैं, mutual fund में पैसे कैसे लगा सकते हैं, रिटर्न क्या देखने को मिलते हैं, कौन सा बेस्ट फंड हमें देखने को मिलने वाला है, इन सारे पॉइंट्स पर डिस्कस करेंगे। तो वीडियो बहुत ही शॉर्ट होगी, वीडियो को पूरा एंड तक वॉच करिए। अगर आप angel one के प्लेटफॉर्म से mutual fund में जो है पैसे लगाना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले angel one में demat account open करना पड़ेगा। Free demat account opening link description box में दे दी है angel one की, तो वहां से आप फ्री में demat account भी ओपन कर सकते हैं। तो आपने अगर demat account open कर लिया है तो आपको सिंपली यहाँ पे होम पे आना है। होम पे आने के बाद में यहाँ पे आपको कुछ इस तरह से जो है इंटरफेस शो करेगा, ठीक है। यहाँ पे नीचे के साइड में बिल्ड your wealth दिखाई देगा। यहाँ पे आप सेंटर में देख सकते हो mutual fund दिखाई दे रहे हैं। तो जस्ट इसके ऊपर हमें जो है क्लिक करना है। जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद में कुछ इस तरह से हमें यहाँ पे इंटरफेस शो करेगा। तो बहुत ही ईजी जो है angel one में यहाँ पे हमें इंटरफेस इसका देखने को मिलता है। तो सबसे पहले जो है हमें क्या करना है, कोई भी अगर हमें फंड का नाम पता है तो यहाँ पे सर्च बॉक्स में हम सर्च कर सकते हैं। अगर आपको कोई पता नहीं है तो कोई बात नहीं दोस्तों, मैं आपको अभी बताने वाला हूँ, ठीक है। तो जैसे कि अभी यहाँ पे हम ऑर्डर्स में जाते हैं, तो ऑर्डर्स में जाने के बाद में यहाँ पे आपको जो है पॉपुलर फंड्स दिखाई देंगे, ठीक है। पॉपुलर फंड्स के अंदर नीचे के साइड में आएंगे तो एक्सप्लोर फंड्स दिखाई देंगे। इस पे अगर हम क्लिक करते हैं तो हमारे सामने कुछ इस तरह से बॉक्स ओपन हो जाएगा। सिर्फ यहाँ पे हमें पांच देखने को मिल रहे हैं, फाइव देखने को मिल रहे हैं, लेकिन और भी बहुत सारे हैं दोस्तों, ठीक है। तो अभी मोस्ट फेमस जो है यहाँ पे पॉपुलर फंड ये बता रहे हैं, जैसे कि क्वांट स्मॉल कैप फंड हमें देखने को मिल रहा है, जो कि एक साल में सिक्सटी सेवन परसेंट से भी ज़्यादा रिटर्न हमें इसमें देखने को मिले। जैसे कि हम इस पर क्लिक कर लेते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं वन ईयर का अगर हम यहाँ पे देखते हैं तो सेवेंटी परसेंट के जो है पास्ट वन ईयर में जो है हमें इसके रिटर्न देखने को मिल चुके हैं। काफ़ी बढ़िया रिटर्न हमें जो है क्वांट स्मॉल कैप में देखने को मिला है। तो यहाँ पे और भी देख लेते हैं, जैसे कि यहाँ पे quant large cap and mid cap है, <clears throat> इस पे अगर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे वन ईयर में भी आप देख सकते हो seventy three point fifty nine percent के रिटर्न जो है हमें इसमें देखने को मिल चुके हैं। H D F C mid cap जो है ये भी है, इस पर भी अगर हम कर लेते हैं क्लिक तो आप देख सकते हो वन ईयर में इसके अंदर फिफ्टी एट परसेंट के रिटर्न देखने को मिल चुके हैं। काफ़ी अच्छे रिटर्न हमें देखने को मिले हैं। मिनिमम आप अगर से कोई भी फंड में अप्लाई कर रहे हैं तो जैसे कि क्वांट स्मॉल कैप में ही बात कर लेते हैं हम, तो यहाँ पे आपको हंड्रेड रुपीज़ यहाँ पे मिनिमम इसका S I P one thousand है, ठीक है। वन थाउजेंड से आप इसको स्टार्ट करना पड़ेगा। देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको अमाउंट एंटर करना, जैसे कि वन थाउजेंड भी कर सकते हैं आप, टू थाउजेंड भी कर सकते हैं, ठीक है, जैसे कि थ्री थाउजेंड भी हम कर सकते हैं। तो आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे नीचे के साइड में मंथली SIP डेट सिलेक्ट करनी पड़ेगी। जैसे कि फॉर एग्जांपल के लिए मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप जॉब करते हो, आपकी सैलरी मान लीजिए दो नहीं तो तीन तारीख को आती होगी, तो आप जो है इसको छः तारीख या सात तारीख सिलेक्ट कर लीजिए, क्योंकि कभी-कभी लेट भी हो जाता है सैलरी जमा होने के लिए। तो अगर हम सात तारीख आठ तारीख पकड़ लेते हैं तो यहाँ पे आ, हमें क्या करना है, कंफर्म करना है, ठीक है। यहाँ पे हम अगर कंफर्म कर देते हैं तो यहाँ पे हमारा नेक्स्ट इंस्टॉलमेंट हमें दिखाई देगा सात जुलाई को रहेगा, मतलब इमीडिएट आपको इसी मंथ से नहीं मिलेगा दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट आने वाले एक महीने के बाद का जो है आपको मिल जाता है। तो हमें सिंपली यहाँ पे कंफर्म करना है। जैसे हम इस पे कंफर्म करेंगे यहाँ पे हमारे सामने जो है ये ऑर्डर प्लेस हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमें ऑर्डर प्लेस होने के बाद में जो है आपके जो आपने डेट डिसाइड की है एग्जैक्टली उसी डेट से आपके बैंक अकाउंट से जो है वो अमाउंट जो है डिडक्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। और भी ऐसा बहुत सारे जैसे कि अच्छे जो है हम अगर mutual funds की बात करेंगे तो यहाँ पे निपॉन इंडिया लार्ज कैप भी बहुत ही बढ़िया हमें देखने को मिलता है। देखिए स्मॉल कैप में अगर आप जाते हैं तो स्मॉल कैप में हमें बहुत ज़्यादा रिस्क होता है, हाई रिस्क हाई रिटर्न उसके अंदर देखने को मिलता है। लार्ज कैप फंड के अंदर लो रिस्क लो रिटर्न हमें देखने को मिलता है। लेकिन निपॉन इंडिया भी एक ऐसा लार्ज कैप फंड है जिसके अंदर हमें बहुत ही अच्छे रिटर्न पिछले एक साल में देखने को मिल चुके हैं। आप यहाँ पे देख सकते हो मिनिमम हंड्रेड रुपीज़ से जो है आप यहाँ पे SIP स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन मेरा ऐसा कहना रहेगा दोस्तों, अगर आप SIP कर ही रहे हो तो मिनिमम थाउजेंड रुपीज़ से स्टार्ट करिए, ताकि आने वाले सालों में आपको इसके अंदर बहुत ही अच्छी अमाउंट जो है इसके अंदर आपको रिटर्न देखने को मिलेगी। मतलब आप अगर दस साल पंद्रह साल के लिए करते हैं तो बहुत ही बड़ा अमाउंट जो है आपको इसके अंदर मिलेगा। मिनिमम थाउजेंड से करना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आपको सारी चीज़ें समझ में आ चुकी होगी। बहुत ही इजी तरीके से कोई भी जो है आप फंड, कोई भी mutual fund के लिए SIP कर सकते हैं, ठीक है। आपको ये सब प्रोसेस करने के बाद में आपका यूपीआई आईडी एंटर करना है। यूपीआई आईडी एंटर करने के बाद पे, यहाँ पे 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 क्लिक करना है। पे पे क्लिक करने के बाद ऑटोमेटिकली वो जनरेट हो जाएगा। एवरी मंथ उस तारीख को जो है आपका पैसे आपके बैंक अकाउंट से कट जाएंगे और यहाँ पे जमा हो जाएंगे। तो बहुत ही इजी तरीके से आप angel one में SIP कर सकते हैं। तो अभी तक आपने demat account ओपन नहीं किया है तो free demat account opening link description box में दे दी है, वहां से आप फ्री में demat account भी ओपन कर सकते हैं। आ, तो दोस्तों ऐसे बहुत सारे वीडियोस एजुकेशनल पर्पस के हमारे चैनल पे अपलोड कर दिए गए हैं। अगर आप उन वीडियोस को नहीं देखे हैं तो उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिए। स्टॉक एनालिसिस के वीडियो भी जो है उस पर बनाए गए हैं जो कि एजुकेशनल पर्पस के लिए बनाए गए हैं। आ, ऐसे बहुत सारे वीडियोस हैं तो आप उन वीडियोस को ज़रूर वॉच करें। तो आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को ज़रूर लाइक करिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन पर प्रेस करिए ताकि ऐसे आने वाले वीडियोस के अपडेट जो है आप तक पहुंचते रहें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।